नमस्कार, Bihari yodha पे आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग कवर करेंगे बिहार जीके का महत्वपूर्ण सवाल और इस सीरीज का नाम है प्रश्नों के बौछार। और इसमें हम लोग 5000 से ज़्यादा MCQ को कवर करेंगे। और ये जो डेली सेशन आता है ये शाम को 6 बजे आता है, जहाँ पे आप लोग एक तरह से बोल सकते हैं ये रिवीजन टेस्ट है, यानी कि इसको टेस्ट की तरह आप लोगों को देखना है, वहाँ पे आंसर मार्क करना है, कितना आप लोगों को सही रहता है उसको जाके कमेंट सेक्शन में वो टाइप करना है। आपको बता दूं कि ये सेट नंबर 2 है और इसमें बहुत सारे सेट, लगभग 100 से भी ज़्यादा सेट है जो कि हम करेंगे इसमें। और उसके बाद आप लोग को जो बोला जाए बिहार से रिलेटेड जो भी एग्जाम होता है, बिहार सरकार जो भी आयोजित करता है, सभी सवाल आप लोग को कवर हो जाएगा, बन जाएगा। और आप लोगों को बता दूं कि इसके अलावा आप लोगों को जो बिहार से रिलेटेड जो भी करंट अफेयर होते हैं, जो कि आपके bpsc एग्जाम हो गया, उसमें एकदम रेलिवेंट होता है, एकदम जरूरी होता है, उसको भी कवर किया जाता है। और इसके अलावा जो भी महत्वपूर्ण व्यक्तित्व है, यानी कि जो भी जिनके पे जीवनी अगर बनाया जा सके, उसको भी यहाँ पे कवर किया जाता है। और इसके अलावा आप लोगों को बिहार स्टैटिक जीके का भी वीडियो आप लोगों को बीच आएगा, जिसमें आप लोगों को क्या है कि इसमें 10 सवाल रहेगा, इंपॉर्टेंट एकदम 10 सवाल जो कि नोट चेंजेबल, यानी कि भविष्य में भी वही सवाल बना रहेगा। और उसको कर लेने के बाद आप लोगों को कोई भी बिहार का सवाल नहीं छूट पाएगा। आज का पहला सवाल बोल रहा है कि बिहार के चिरांद नामक पूरा स्थल का प्राचीन संस्कृति है, यानी कि कौन सा संस्कृति से यह जुड़ा हुआ है। ये नौ पाषाणिक संस्कृति से जुड़ा हुआ है, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। और चिरांद कहाँ पड़ता है, तो सारण में ये पड़ता है। और आपको बता दूं कि ये जो चिरांद वाला जो एरिया था, ये हड्डी के जो उपकरण होता है ना, हड्डी से निर्मित, जैसे आपका बैल हो गया या भैंस हो गया, उसके जो हड्डी से जो उपकरण बनते था उसके लिए प्रसिद्ध जगह था। बाबा ठाकुर दास ने पटना में किस सोसाइटी का स्थापना की थी, तो इस प्रश्न का सही आंसर करिए, क्या होगा इसका राइट आंसर। इसका सही आंसर रामकृष्ण मिशन सोसाइटी हो जाएगा। और आपसे पूछ रहा है कि इसकी स्थापना हुआ था तो कब हुआ था, यह भी पूछ सकता है, तो 1906-7 में हुआ था। अगला सवाल बोला, स्वतंत्रता के बाद बिहार का प्रथम राज्यपाल कौन था? जयराम दास दौलतराम, तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अब एक और सवाल आता है कि ये तो बिहार के प्रथम राज्यपाल थे, आपसे पूछ जाएगा कि बिहार के प्रथम मुस्लिम राज्यपाल, तो क्या बताइएगा? प्रथम मुस्लिम राज्यपाल, जिसका आंसर आप लोगों को कमेंट सेक्शन में बताना है। ये सब सब सवाल जो है ना, प्रथम मुस्लिम राष्ट्रपति जो राज्यपाल है, सॉरी, प्रथम मुस्लिम राज्यपाल हो जाएगा, प्रथम मुस्लिम मुख्यमंत्री यहाँ बिहार में कौन थे, तो ये सब सब स्टैटिक जीके में कवर किया हुआ है, जो कि आप लोगों के बीच वीडियो आ रहा है, उसको जाके देखिए जरूर एक बार। जयराम दास दौलत राम प्रथम राज्यपाल थे बिहार के। 2011 में बिहार के कितने जिलों में 10 लाख से कम जनसंख्या थी? 10 लाख से कम बोल रहा है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। 3 ही जिला थे जहां पे 10 लाख से कम जनसंख्या थी। और 2011 के जनगणना के अनुसार बिहार की जनसंख्या कितना था, तो 10 करोड़ 40 लाख लगभग में।
ऐसे तो होता है दस करोड़ चालीस लाख निन्यानवे हजार चार सौ बावन होता है, तो पूरा नहीं भी याद रहेगा तो चलेगा, दस करोड़ चालीस लाख याद करिए लगभग में। उत्पादन क्षेत्र की दृष्टि से अगर बात किया जाए तो बिहार में शीर्ष श्रेणी यानी कि सबसे अव्वल दर्जा का जो दाल कौन सा है तो मूंग और मसूर हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट हो जाएगा। दोनों दाल जो है ना जो प्रोटीन बोलते हैं उससे भरपूर हैं। बिहार का किस जिला में सबसे अधिक नहर सिंचित क्षेत्र है, यानी जहाँ पे नहर से सबसे ज्यादा सिंचित एरिया है, तो ये रोहतास हो जाएगा, जिसका मुख्यालय आप लोगों को सासाराम देखने को मिलेगा, सासाराम। अगर दूसरा नंबर पे बोले कि सबसे अधिक नहर सिंचित वाला एरिया तो वो आपका औरंगाबाद होता है और तीसरा नंबर पे पश्चिमी चंपारण चला जाता है। बिहार के वे जिले कौन से हैं जिनमें 2001 और 2011 में क्रमशः सबसे कम ग्रामीण महिला साक्षरता दर थी, यानी कहने का मतलब है सबसे कम ग्रामीण महिला साक्षरता दर 2001 में कहाँ पर था? सबसे कम की अगर बात किया जाए तो किशनगंज था, तो किशनगंज हो जाएगा। देखिए ऑप्शन में किशनगंज तो दो में है, किशनगंज। और 2011 में अगर बात किया जाए तो वो सहरसा है, तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे राइट हो जाएगा। 2001 में अगर कम ग्रामीण महिला साक्षरता बोले तो किशनगंज में, और 2011 में बोले तो सहरसा हो जाएगा। और हाल ही में नीति आयोग के द्वारा एक इंडेक्स आया है जो कि बोल सकते हैं पॉवर्टी के मामले में, यानी सबसे ज़्यादा गरीबी राज्य वाला अगर बात किया जाए सबसे गरीब राज्यों में बिहार का नाम आया है। ये 2021 में इंडेक्स आया जिसमें बताया गया कि बिहार जो है सबसे गरीब राज्य है और सबसे गरीब अगर जिला अगर आपसे पूछे तो किशनगंज आता है। किस खाद्यान्न उत्पादन के लिए बिहार को कृषि कर्मण पुरस्कार 2017-18 मिला है? 2017-18 में मिला था गेहूं के लिए। वहीं अगर बोल दें कि 2016-17 में भी इसको अवार्ड मिला था तो कौन सा जो खाद्यान्न के लिए, तो ये मक्का है, मक्का के लिए। और 2011-12 में भी कृषि कर्मण पुरस्कार मिला था और वो चावल के लिए मिला था। तो आप लोग देख सकते हैं कि सबसे प्रमुख फसलों में आता है यहाँ पे चावल हो जाएगा, गेहूं हो जाएगा और मक्का। कुंवर सिंह जगदीशपुर में कब प्रविष्ट हुए थे? जगदीशपुर जो है भोजपुर में देखने को मिलेगा, भोजपुर जिला है, आरा जिला नहीं है जी, आरा जिला नहीं, आरा मुख्यालय आता है, भोजपुर जो है जिला है। तो ये इसका सही आंसर 22 अप्रैल अठारह सौ अंठावन हो जाएगा। चंपारण आंदोलन मुख्यतः किसके विरोध में हुआ था? ये नकदी फसल से रिलेटेड था, तो ऑप्शन नंबर 10 का बी चला जाएगा। और ये चंपारण आंदोलन कब हुआ था? तो 1917 ईस्वी में हुआ था। 1904 ईस्वी में देवघर, जो वर्तमान में झारखंड में है, गोल्डन लीग की स्थापना ब्रिटिश का बहिष्कार और स्वदेशी आंदोलन की प्रगति के लिए की गई थी। कहाँ पे किया गया था? ठीक है, उस समय जो देवघर था बिहार के साथ में जुड़ा हुआ था, तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे राइट हो जाएगा। और गोल्डन लीग का मेन फोकस था वो विदेशी वस्तुओं को बहिष्कार करना था।
बिहार में कृषि भूमि की जोतों की औसतन आकार दूसरे राज्यों की तुलना में कैसा है? चलिए इसका आंसर करिए क्या होगा। इसका हो जाएगा न्यूनतम से द्वितीय, यानी कि नीचे से द्वितीय बोल सकते हैं। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। बिहार में निम्नलिखित में से कौन रेशम यानी सिल्क वस्त्र उत्पादक केंद्र है, जिसको सिल्क सिटी के नाम से भी जाना जाता है? भारत का सिल्क सिटी के नाम से जाना जाता है, ये है भागलपुर। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट हो जाएगा। बिहार के क्षेत्रफल में कुल बोई गई भूमि का प्रतिशत कितना है? ये 80 प्रतिशत हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगर सेशन आप लोगों को पसंद आ रहा है जरूर लाइक करिए और वीडियो को जितना ज़्यादा शेयर करिए, क्योंकि हम शेयर करने के लिए इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को फायदा पहुंच सके। और हम बता दें कि बिहार से रिलेटेड हम पांच सीरीज आप लोगों को चालू करेंगे। बिहार से पहला रहेगा कि पाँच हज़ार से ज़्यादा MCQ तो चलेगा ही चलेगा, पाँच हज़ार हम कवर करा देंगे इसको। आगे चल के आप लोग को दो दो तीन तीन वीडियो भी मिलेगा। पाँच हज़ार MCQ कराएंगे। इसके अलावा बिहार स्टैटिक जीके, यानी कि ऐसा स्टैटिक, स्टैटिक का मतलब होता है नॉट चेंजेबल, जो चेंज नहीं होने वाला है। जैसे कहने का मतलब है कि बोलेगा कि बिहार के प्रथम मुख्यमंत्री कौन है, तो क्या चेंज होने वाले हैं? नहीं, तो ऐसा जीके भी आप लोगों को कवर कराया जाएगा। इसके अलावा आप लोगों को थ्योरी सेशन भी रहेगा। थ्योरी सेशन के मतलब कहने का मतलब है कि जनसंख्या अगर आता है, बिहार की जनसंख्या पढ़ेंगे, पूरा पढ़ेंगे। इसके अलावा भारत का इतिहास, प्राचीन इतिहास क्या है, मध्यकालीन इतिहास के बारे में पढ़ेंगे, आधुनिक इतिहास के बारे में पढ़ेंगे। और जैसे पर्यटन चैप्टर आप लोगों को पढ़ना है तो पर्यटन चैप्टर जो थ्योरी सेशन की तरह हम देखेंगे, पर्यटन हो गया, पुरस्कार हो गया, साहित्य वगैरह हो जाएगा, पुस्तक हो जाएगा, ये सब थ्योरी सेशन में। इसके अलावा हम लोग यहीं पे सीखेंगे, हम लोग क्या करेंगे कि जो पर्यटन मान लीजिए चैप्टर पढ़े थे इसका ऑब्जेक्टिव भी देखेंगे, यानी कि चैप्टर वाइज जो है ऑब्जेक्टिव सवाल भी हम लोग करेंगे। तो बहुत सारा जो है आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिलेगा। बिहार के मुख्य खाद्यान्न फसलें क्या है, तो अभी बताया ना, चावल हो जाएगा, गेहूं, मक्का, तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। बिहार राज्य के मुख्य नकदी फसल कौन सी है? बिहार राज्य में नकदी फसल के रूप में गन्ना को जाना जाता है। और एक और चीज याद रखिए कि इथेनॉल नीति लागू करने वाला पहला राज्य बिहार है। इथेनॉल नीति लागू करने वाला पहला राज्य बिहार है। बिहार का न्यूनतम साक्षरता दर वाला जिला, न्यूनतम साक्षरता दर वाला जिला बोलेगा तो पूर्णिया हो जाएगा। और सबसे ज्यादा साक्षरता दर वाला जिला अगर बोल दे, सर्वाधिक बोले तो वो आपका रोहतास हो जाएगा। दोनों याद करना है, सबसे ज्यादा वाला भी और सबसे कम वाला भी। कुशेश्वर स्थान पक्षी अभयारण्य किस जिला में स्थित है? कुशेश्वर पक्षी अभयारण्य है जो कि आप लोगों को दरभंगा में देखने को मिलेगा, तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे राइट हो जाएगा। बिहार में कृषि रोड मैप टू की शुरुआत कब हुई?
उन्नीस का सही answer option number B C हो जाएगा ना, 2012 हो जाएगा, 2012। और आप लोगों को बता दूं कि जो भी सेशन आप लोगों को पसंद आए चाहे नहीं आए, किसी भी तरह का अगर आप लोगों को लगता है कि दिक्कत है तो आप लोग जाइए, कमेंट सेक्शन ओपन है, वहां पे जाकर अपनी राय को जरूर रखिए ताकि हम उसमें भी सुधार किया जा सके। ललित नारायण मिश्रा विश्वविद्यालय बिहार के कौन सा जिला में देखने को मिलेगा? ये दरभंगा में देखने को मिलेगा, तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे राइट हो जाएगा। बिहार में कृषि उत्पादन बढ़ाने से संबंधित निम्नलिखित में से कौन से कदम कारगर साबित हो सकते हैं? उपरोक्त सभी, यानी कि भूमि सुधार पर बल, उचित जल प्रबंधन, उन्नत बीज, बीज होना चाहिए यहाँ पे, उन्नत बीज एवं उर्वरक का प्रयोग करेंगे तभी ना कृषि में उत्पादन बढ़ेगा जी। अच्छा क्वालिटी का बीज करेंगे, खाद का प्रयोग करेंगे, जल प्रबंधन कैसे, कौन से समय पे उसको सिंचाई करना है, ये सब भी सुधार करना होगा। बिहार को कृषि जलवायु के दृष्टि से मुख्यतः कुल कितने भागों में बांटा गया है? तो इस प्रश्न का सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, चार भागों में बांटा गया है। बिहार का सर्वाधिक वन क्षेत्र वाला जिला अगर आपसे बोलेगा तो कैमूर हो जाएगा। और कैमूर और भभुआ में कंफ्यूजन नहीं होना है, भभुआ जिला नहीं है, कैमूर का जो मुख्यालय है वो भभुआ है। न्यूनतम लिंगानुपात वाला जिला कौन है? न्यूनतम लिंगानुपात वाला जिला अगर बोलेगा तो मुंगेर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। और यहाँ का लिंगानुपात की अगर बात किया जाए आठ सौ छिहत्तर हो जाएगा। और सबसे ज्यादा अगर बोल दे कि सर्वाधिक सर्वाधिक लिंगानुपात वाला अगर जिला अगर आपसे बोलेगा तो गोपालगंज हो जाएगा। और यहाँ पे कितना लिंगानुपात अगर पूछ दे कि कितना है तो दस इक्कीस यानी एक हजार इक्कीस है जी, प्रति एक हजार पे कितना एक हजार इक्कीस हो जाएगा। लीची का भूमि के नाम से कौन सा शहर को जाना जाता है? तो मुजफ्फरपुर को लीची का भूमि कहा जाता है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। और कहीं कहीं शाही लीची भी लिखा हुआ मिलेगा, शाही लीची इसी को कहा जाता है। तो ये था पच्चीस सवाल। हम उम्मीद करेंगे ये सेशन आप लोगों को पसंद आ रहा होगा। अगर किसी भी तरह का आप लोगों को डाउट रहता है, जाइए कमेंट सेक्शन में, वहां पे जाकर अपनी राय जरूर रखिए। सेशन पसंद आ रहा लाइक जरूर करिए, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करना है। और जितने भी आपके दोस्त हैं वहां पे इस वीडियो को शेयर करिए ताकि ज़्यादा लोगों तक ये वीडियो पहुंच सके। हम बता रहे हैं आप लोगों को कि जितना भी हम आप लोगों को सीरीज स्टार्ट किए हैं सभी का सभी सीरीज आप लोगों को समाप्त करेंगे। तो ये था पूरा वीडियो, मिलते हैं अगले वीडियो में। देखते रहिए Bihari yodha। किसी भी तरह का अगर डाउट रहता है इस दिए गए नंबर से आप लोग संपर्क करिए, वहां पे आप लोग को टेलीग्राम लिंक प्रोवाइड करा दिया जाएगा और या व्हाट्सएप के माध्यम से जुड़ सकते हैं या टेलीग्राम के माध्यम से। मिलते हैं अगले वीडियो में।